नमस्कार आप देख रहे हैं जी टीवी नियूज उत्रपरदेश के बलिया से दो शिकार्यों की एकानों की लाइफ तस्वीरे सामने आई हैं जिससे देखकर आप भी हैरान हो जाएंगे जिहां मोबाइल की रोसनी में ये तश्वीर को गौर से देखियें इतनी छोड़ी से शाहिल की बिल में जानवर भी बड़ी मुस्किल से खुस पाता होगा मगर साहिल नाम के जानवर का रात के अंधेरे में शिकार करते करते उस साहिल के पीछे पीछे उस बिल में दो भी ठीक है। जिनें एक रामडो द्वारा निकाल पाना भी मुझ्छल हो रहा है एक बार फिर इस तस्मीरों को देखिए कैसे बील में फसे बच्चे को पैर पकड़कर निकाला जा रहा है मगर नहीं निकल पा रहा है उसके बाद देखिए कैसे इट और मिट्टी काट कर निकाला जा रहा है एक सिकारी बच्चा तो सही शलामत निकल गया मगर एक बच्चा उसी बिल में फस कर उसकी मौत हो गई जिसे पुलिश ने पंचनामा करा कर पोश्मारम के लिए फेस दिया पेसे बलिया से नवल जी किसा तक ले सैनी कि ये खास रपोड़ सर कल मैरिया छेतर में साही के बिल में घुसने से एक लड़की कि मुरित तो होगी क्या है पूरा मामरा कल मैरिया में बलाक के पीछे बिंद का टोला के दो लड़के जिनमें एक का नाम राहूल बिंद उम्र लगवग 18 वश और दूसरे का सागर बिंद उम्र लगवग 20 वश ये दोनों साही को पकड़ने के लिए गये और साही की जो बिल है जिसमें वो रहता है उसमें ये गु से आगे राहूल था और पीछे सागर था थोड़ी देर में दम घुटने की वज़ा से सागर बाहर आया उसके दौरा कुछ अल्ला गुला किया गया तो बलाक के कमचारी भी वह मौके पर गया उन्होंने पुरी बात को समझा और इसमें जो अंदर पहले गया था राहूल उ उसको प्रात्मी कुप्चार के बाद बलिया रेफर किया गया जहां पर शाम को उसको ठीक होने के बाद छोड़ दिया गया इसमंद में ताना बैरिया ज़रा पंजयत नामा बरकर कोस्माटम करानी करवई कि जानी है